नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुई सेट की परीक्षा के प्रश्न पत्र के बारे में। यहाँ पर जो भी प्रश्न मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, अगर उन प्रश्नों में मुझसे कुछ त्रुटि रह जाए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि इस प्रश्न का ये उत्तर होगा, ताकि सब जो भी विद्यार्थी इस परीक्षा को आज देकर आए हैं उनके बारे में, उनके मन में कोई संशय ना रहे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम जो प्रश्न नंबर छः है देखिए वहाँ से शुरुआत करेंगे, क्योंकि पहले के जो पांच प्रश्न थे वो हमारे आपका जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन था वहाँ से पूछे गए थे, तो उसको मैंने छोड़ दिया है। यहाँ से हम आगे के जो प्रश्न है उनको पूछेंगे। मेरे पास जो प्रश्न पत्र है दोस्तों ये सी सीरीज बी सीरीज़ का है, तो आपके पास जो भी प्रश्न पत्र है जिसकी जो सीरीज़ है आप अपने प्रश्नों के साथ उसका मिलान कर लीजिएगा। तो चलिए पहला जो प्रश्न देख लेते हैं। देखिए, गैर मौखिक संप्रेषण में शामिल नहीं है, तो विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए था, शब्द। अगला प्रश्न है देखिए, एक संदेश की सामग्री को प्रभावित करने वाले फिल्टर कहाँ होते हैं? तो देखिए, जो आपका कम्युनिकेशन है वहाँ से ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं कि जो संदेश की सामग्री है उसको प्रभावित करने वाले फिल्टर कहाँ होते हैं। तो ये वक्ता और श्रोता इन दोनों में ही पाए जाते हैं, जो आपका एनकोडर और डिकोडर होता है दोनों के मन में ये होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, व्यापक स्तर पर अत्यधिक लोगों की जानकारी प्रदान करने का या आदान प्रदान करने को कहा जाता है। तो ये प्रश्न रिपीटेड प्रश्न है दोस्तों, मैंने पहले भी कहा था कि बहुत सारे प्रश्न जो है रिपीट होने की संभावना इसमें रहती है, तो इसको कहते हैं देखिए जनसंप्रेषण। ठीक है, मास कम्युनिकेशन। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में क्या प्रभावी कक्षा संचार की विशेषता है? तो ये है आपका नियोजन। तो ये प्रश्न भी पहले यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछा गया था। नेक्स्ट देखिए, सोशल मीडिया के दो उभरते महत्वपूर्ण नैतिक पहलू हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, पारदर्शिता और प्राइवेसी। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसे स्वयं में तेरह बार जोड़ने पर एक सौ बारह प्राप्त होता है। तो ये होगा आपका देखिए आठ। ठीक है, तो आठ में अगर आप तेरह बार करेंगे इसको तो कितना आएगा, ये एक सौ बारह आएगा, चौदहवां अपना आठ खुद होगा वो। ठीक है, चौदह आठ एक सौ बारह। नेक्स्ट है देखिए, श्रृंखला जीरो एक एक दो तीन पाँच आठ तेरह किसका उदाहरण है? तो ये है विकल्प नंबर बी, देखिए फिबोनाची श्रेणी। अगला प्रश्न है देखिए, श्रृंखला में अगला नंबर चुने, चार नौ पच्चीस उनचास एक सौ इक्कीस और एक सौ उनहत्तर। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चार जो है किसका स्क्वायर है, दो का है, और उसके बाद तीन का स्क्वायर है, और उसके बाद पाँच का है। पाँच के बाद हम सात का देखते हैं, और सात के बाद इन्होंने देखिए नौ का नहीं दिया है। तो नौ का क्यों नहीं दिया है, क्योंकि तीन गुणा तीन अगर आप करेंगे तो नौ आता है। ठीक है, लेकिन उसके बाद इन्होंने किसका दिया है, सीधे ग्यारह का दिया है, है ना, तो इसलिए ये ग्यारह ग्यारह ये एक सौ इक्कीस है ना, और उसके बाद एक सौ उनहत्तर है, और इसके बाद की जो संख्या है वो आपने देखनी है कि कौन सी होगी। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम इसको पंद्रह से करेंगे तो पंद्रह भी क्या होता है, एक भाज्य संख्या है, है ना।
क्योंकि पाँच गुणा तीन अगर करेंगे तो पंद्रह आएगा, ठीक है। वैसे ही पहले जब हम देख रहे हैं, हम कुछ लोग ये कह रहे हैं कि यहाँ पर नौ छोड़ा है, तो वो इसलिए छोड़ा है, तीन गुना तीन करेंगे तो क्या आएगा, नौ आएगा। यहाँ पर जितनी भी संख्याएं आ रही हैं देखिए वो क्या है अभी, वो आपकी अभाज्य ही हैं, ठीक है। तो ये इसलिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था टू एटी नाइन, जो किसका है, सत्रह का स्क्वायर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या चौदह, निम्नलिखित संख्याओं में कितनी ऐसी सम संख्याएं हैं जिनके ठीक पहले विषम संख्या है परंतु तुरंत बाद सम संख्या नहीं है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था विकल्प नंबर तीन। क्लियर है दोस्तों। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं कि एक कक्षा के विद्यार्थी एक पंक्ति में खड़े हैं, दोनों सिरों से अमित उन्नीसवां है, तो कक्षा में कितने विद्यार्थी हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर ए थर्टी सेवन। नीचे दो कथन दिए गए हैं और उनसे चार निष्कर्ष निकाले गए हैं, अकेले या साथ में। उस सही तथ्य का चयन कीजिए जो वैध निष्कर्ष बताता है। सभी धार्मिक व्यक्ति भावनात्मक हैं, या फिर दूसरा है देखिए जॉर्ज एक धार्मिक व्यक्ति है, तो इसका निष्कर्ष हमने निकालना था। तो दोस्तों इसका निष्कर्ष निकालने के लिए कुछ एक ट्रिक्स हैं, कुछ एक फॉर्मूले हैं जो यहाँ पर काम करते हैं। अगर हम यहाँ पर उनको डिस्कस करेंगे तो वीडियो हमारा थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको सीधा उत्तर इसका बताता हूँ। इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, सिर्फ एक, ठीक है। जॉर्ज क्या है, भावनात्मक या इमोशनल है। अगला प्रश्न है देखिए, ए बी की बहन है, एफ जी की पुत्री है, सी बी की माँ है, डी सी का पिता है, ई डी की माँ है, तो ए का डी से क्या संबंध होगा। तो ये होगा आपका देखिए विकल्प नंबर ए, पोती और नातिन। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, सिगरेट के पैकेट पर छपी एक चेतावनी, इस कथन में निम्न में से कौन सी पूर्व धारणा या पूर्व धारणाएं अंतर्निहित हैं। तो देखिए लोग सिगरेट के पैकेट पर मुद्रित सामग्री पढ़ते हैं, लोग चेतावनी का ध्यान रखते हैं, धूम्रपान न करना स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। तो देखिए पूछा यह क्या गया है कि कौन सी पूर्व धारणाएं अंतर्निहित हैं, मतलब कौन सी ऐसी धारणाएं जिनको ये ध्यान में रखकर इनको बन, किया जाता, बनाया जाता है। तो इसमें से सभी होना चाहिए था इसका सही उत्तर। अगर आपको लगता है इसका कुछ और उत्तर है दोस्तों तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। शब्द इंडियन में कितने अक्षरों की स्थिति अपरिवर्तित रहती है जब उन्हें अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। तो देखिए इंडियन शब्द में जो अक्षर हैं वो कितने होंगे जो अपने उसी स्थान में रहेंगे। विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा दो। जैसे एंथ्रोपोलॉजी का संबंध मनुष्य से है, उसी तरह एंथोलॉजी का संबंध किससे है। तो ये है आपके देखिए कविताओं से। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, आंकड़ों के समूह के केंद्र को प्रदर्शित करने वाला माप जो परिणाम के बढ़ते या घटते क्रम में व्यवस्थित होता है क्या कहलाता है। तो यह आपका देखिए केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है देखिए, गुणों के आधार पर आंकड़ों के वर्गीकरण को क्या कहा जाता है। तो देखिए गुणों से सीधा ही गुणात्मक वर्गीकरण, विकल्प नंबर बी। अगला प्रश्न है देखिए, इनमें से कौन सा एक गौण डेटा का सबसे अच्छा विवरण है। तो यह आपका विद्यमान डेटा। क्लियर है। इसके बाद देखिए दोस्तों चौबीसवां और पच्चीसवां अनुगामी सूचना पर आधारित है, मतलब जो आपका इस बार इस तरीके के जो प्रश्न है वो सिर्फ दो ही पूछे थे, चौबीसवां और पच्चीसवां है। देखिए इसका देखिए हम देख लेते हैं कि मानविकी विषय में सभी स्कूलों का कुल मिलाकर पास प्रतिशत कितना है। तो ये था आपका विकल्प नंबर सी 88। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, निम्न कथनों में से सही कथन को पहचानिए। तो इनमें से जो सही कथन था देखिए वो होना चाहिए था विकल्प नंबर सी, वाणिज्य विषय में कुल डी का पास प्रतिशत स्कूल बी के पास प्रतिशत से अधिक है। अगर आपको लगता है दोस्तों मैं कुछ प्रश्न गलत बता रहा हूं तो आप निसंदेह मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय डिजिटल बुनियादी ढांचा प्रदान करने वाला कौन सा पोर्टल शिक्षक दिवस 2017 पर लॉन्च किया गया था? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो था विकल्प नंबर ए, दीक्षा। अगला प्रश्न है देखिए, कंप्यूटर प्रोग्राम में त्रुटि को कौन दर्शाता है? तो ये है आपका बग, बी यू जी, ठीक है, विकल्प नंबर बी। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा डोमेन सरकारी शिक्षण संस्थानों के लिए उपयोग किया जाता है? तो देखिए सरकारी शिक्षण संस्थानों के लिए आपका ए और सी दोनों ही हैं, लेकिन यहाँ पर शिक्षण संस्थान है तो आपको ए सी डॉट इन सही इसका उत्तर होगा। कुछ लोग जी ओ वी डॉट इन भी कह रहे हैं तो ये भी सही हो सकता है, लेकिन सी मुझे इसका ज़्यादा एक्यूरेट लग रहा है क्योंकि शिक्षण संस्थानों के लिए पूछा है। देखिए जब भी हम, आपने देखा होगा जैसे W W W dot H P univ dot A C dot in या फिर N T A net dot A C dot in, इस तरीके से हम लिखते हैं, तो सरकारी शिक्षण संस्थानों के लिए एक हिसाब से ये सही उत्तर होना चाहिए था। अगर आपको लगता है कि कुछ और है तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं। इनमें से कौन सी एक गूगल एप्लीकेशन नहीं है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर ए, जी टॉक। जबकि तीनों चीज़ें आपको कहाँ पर मिल जाएगी जब आप इनको प्ले स्टोर में देखेंगे तो ये जो तीन चीज़ें हैं ये आपको मिल जाएंगी, लेकिन जी टॉक अभी इसमें गूगल एप्लीकेशन नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अब उपयोगकर्ताओं की वरीयताओं को पहचानने और नज़र रखने के लिए कुछ वेबसाइटों द्वारा उपयोगकर्ताओं के कंप्यूटर पर संग्रहित एक छोटी टेक्स्ट फाइल को कहा जाता है। तो ये आपके कुकी, विकल्प नंबर सी। क्योटो प्रोटोकॉल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था आपका विकल्प नंबर बी, इसमें उत्सर्जन को कम करने का दायित्व तो विकासशील देशों पर डाला गया है, तो ये गलत है। ठीक है, यहाँ पर सही उत्तर क्या होना था इसका, ये पंक्ति कि इसमें उत्सर्जन को कम करने का दायित्व विकसित देशों पर डाला गया है। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय किस देश में स्थित है? तो ये है आपका भारत में। नेक्स्ट है, सतत विकास लक्ष्यों के तहत विशिष्ट उद्देश्यों को कब तक प्राप्त करना है? 2030। ठीक है, पानी में फॉस्फेट और नाइट्रेट उर्वरकों के इजाफे का परिणाम होगा, तो ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, पोषक तत्व संवर्धन। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा गैसों का युग्म ग्रीन हाउस प्रभाव का एक मुख्य कारण है? तो विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए दोस्तों, C O two and N two O. ठीक है, तो अगर आपको लगता है कि इसका प्रश्न गलत है या और होगा इसका उत्तर, तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मापदंड मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा अकादमिक संस्थानों के श्रेणीकरण के लिए दिए गए राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क NIRF में सम्मिलित नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका ऐतिहासिक महत्व, जबकि इसमें जो चार आधार ये जो इसका होगा आपका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा ऐतिहासिक महत्व। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या सैंतीस, निम्नलिखित में से क्या विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होना चाहिए था विकल्प नंबर ए, यह संख्यात्मक मूल्यांकन पर बल देती है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से प्राचीन भारत का कौन सा अध्ययन केंद्र अब पाकिस्तान में है? तो विकल्प नंबर बी तक्षशिला। हिमाचल प्रदेश के केंद्रीय विश्वविद्यालय के प्रतीक चिन्ह में नीला रंग इंगित करता है। तो सबसे पहली बात तो यही है कि हिमाचल प्रदेश जो केंद्रीय विश्वविद्यालय है वहाँ उसके जो लोगों में कितने हैं देखिए उसमें तीन कलर हैं। ठीक है, तो यहाँ पर नीला रंग पूछा गया है तो वो है शिक्षा और सशक्तिकरण का। ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। जबकि अभिवृद्धि और विकास तो ये ऑरेंज कलर से है, और अभिवृद्धि और वातावरण ये आपका किससे है, ग्रीन कलर से है। ठीक है, अगला है देखिए, वैदिक युग में वह औपचारिक समारोह संस्कार जिसमें शिष्य अपने माता पिता के घर को गुरु के लिए छोड़ देता था क्या कहलाता है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो विकल्प नंबर ए उपनयन। अगला प्रश्न अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से क्या गहन अधिगम से असंगत हैं? तो देखिए इसका उत्तर दोस्तों मेरे अनुसार तथ्यों का स्मरण हो सकता है, हालांकि मैं श्योर नहीं हूं इस पर। अगर आपको लगता है कि इस प्रश्न का कुछ उत्तर और है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन पर बता सकते हैं। निम्नलिखित में से क्या बहुसांस्कृतिक सांस्कृतिकता का लाभ नहीं है? तो विकल्प नंबर डी, हालांकि इस प्रश्न पर भी मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है, अगर आपको लगता है कि कुछ और प्रश्न है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, अभिवृत्ति परीक्षण क्या मापते हैं?
तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी, जन्मजात योग्यता अथवा सामर्थ्य।
नेक्स्ट देखिए, निम्न में से क्या छात्रों के उच्च स्तर की सोच का आकलन करने में सहायक होगा? प्रक्रिया को परिभाषित करना, विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है देखिए, छात्रों की रक्षा की गतिविधियों में भाग लेने का मौका देना निम्नलिखित में से किस शिक्षण अधिगम उपागम की विशेषता है? तो यह है आपकी लोकतंत्रीय। एक मेटा विश्लेषण आपको क्या करने की अनुमति देता है? विभिन्न अध्ययनों के प्रतिफलों की विविधता का अन्वेषण, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, किसी समुदाय की संस्कृति के सभी या कुछ हिस्सों का वर्णन करने और उनका विश्लेषण करने के लिए एक गुणात्मक अनुसंधान डिजाइन को क्या कहा जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था दोस्तों वो होना चाहिए था देखिए विकल्प नंबर सी, मानव जाति विज्ञान अध्ययन। अड़तालीसवां प्रश्न है देखिए, एक पेपर विशेष में उद्धरण का अर्थ क्या होता है? यह है आपका विकल्प नंबर ए, किसी अन्य लेखक द्वारा दूसरे पेपर में उद्धृत किया जाना।
अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन घटनोत्तर अनुसंधान अभिकल्प के संदर्भ में सही है? तो सही उत्तर इसका विकल्प नंबर बी होना चाहिए दोस्तों कि यह अनुवर्ती परिणामों पर किसी स्वाभाविक प्रसंग के प्रभावों की पूर्व व्यापक जांच करता है। नेक्स्ट है देखिए, आखिरी प्रश्न है ये आज का, निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षिक शोध की तथ्यवादी उपागम से जुड़ी मान्यता नहीं है?
जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, संपूर्ण वास्तविक ज्ञान इंद्रिय अनुभव पर आधारित है।
तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे पचास प्रश्न। हालांकि इसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के कुछ एक प्रश्न बीच में जो डॉट वाले हैं दोस्तों उनको लेकर मैं श्योर नहीं हूं। तो अगर आपको लगता है कि कुछ एक प्रश्न मुझसे गलत हुए हैं तो आप बेखौफ होके, बेझिझक होके मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं और फीडबैक दे सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए। फिलहाल आज के लिए इतना ही।